शंगेश्वर माही एक ऐसी ओस्दी है जिसके इस्तमाल से सिरीर में होने वाली पत्री को निकाल कर बाहर किया जाता है। यह टैबलेट और कैपसूल के रूप में भी आसानी से बाजार में मिल जाती है। इसके इस्तमाल से मानाव सरीर के किसी भी परकार की पत्री को आसानी से बाहर निकाला जा सकता है। राग्वेंदर चोधरी ने बताया कि इसका इस्तमाल भी बड़ी आसानी से किया जाता है। पहले तो यह बाजार में कैपसूल और टैबलेट के रूप में भी उपलब्द है। और इसे आप आज पंसारी के दुकान से भी खरीच सकते हैं। यह एक सफेद रंग के पत्थर की तरह होती है। जिसे एक बारिक पीस कर इसके पानी से इस्तमाल किया जाता है। दही और शाच के साथ भी इसका परियोग किया जाता है। और इसका स्रीर पर कोई दिस्परवाव नहीं है। शंगेश्वर माही जैसे इसके नाम से है जाहिर होता है। यह मचली के सिर से निकलने वाला एक पत्थर होता है। जिसको शंगेश्वर माही कहा जाता है। शंगेश्वर माही इसका अर्भी नाम है। और इसका उप्योग ज्यादे तर यूनानी मेडिशन में किया जाता है। इसका उप्योग प्रभावी रूप से किड्नी स्टोन और गैल ब्रेडर स्टोन इन दोनों में इसका किया जाता है बजार में ये संगेश्वर माही के नाम से ही उसदी उपलब्द होती है यूनानी मेडिसन है और इसका उप्योग जो है वो टैबलेट्स के फॉर्म में उपल पीना चाहिए उसके अलावा यह क्या है कि यह जो मेटाबलिक डिसॉडर बॉडी के अंदर होते हैं और उनसे किड्नी फॉर्मेशन होता है तो किड्नी स्टोन फॉर्मेशन होता है किड्नी स्टोन फॉर्मेशन को रोकने में यह मदद करती है उसके अलावा यह जो गैल ब् बोड़ कर बोड़ी से बाहर निकाल देती है और इसका उपयोग में कोई किसी परकार का साइड इफेक्ट नहीं होता है यह उपलब्द है बजार में इसका उपयोग बगेर किसी वैद्गेनियरेक्शन के भी क्या जा सकता है